नमस्कार आप देख रहे हैं खबरों का सबसे विश्वसने और धमाकेदार बुलेटे निउस ब्लाष्ट और आपकी साथ में विचेंद्रे सुल्व सबसे पहले बात करते हैं प्रधान मंत्री मोदी की जिने नाइजीरिया का दूसरा सर्वोच्चे सम्मान मिला है दा ग्रेंड कमांडर ओफ दा आउडर ओफ दा नाइजर ये वो समान जिन से उन्हें सम्मानित किया गया है नाइजीरिया ही राश्पती बोला एहमद टुनूबु ने प्रधान मंत्री मोदी को सम्मानित किया प्रधानमंत्री मोदी ने इस सम्मान को भारत और नाइजीरिया के रिष्टों को समर्पित कर दो मोदी से पहले 1979 में ब्रिटेन की क्विन अलिजा बेत को ये सम्मान मिला था प्रधानमंत्री मोदी नाइजीरिया का दूसरा सर्वोच्च सम्मान पाने बाले दूसरे विदेशी शक्स बन गए प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी को मिलने बाला सत्रवा अंतराश्टिया वोड नाइजीरिया दोरे के बाद प्रधान मंत्री मोधी अलसुभा पहुंचे ब्राजील और ब्राजील पहुंचने पर प्रधान मंत्री मोधी का जोरदार स्वागत किया गया परमपरागस स्वागत ब्राजील के जीओडी जेनेरियो में G20 शिकर सम्मिलन में प्रधानमंत्रिमोधी शामिल होने गए हैं और इस जुरान माना जा रहा है कि शीजिन्पिंग के साथ भी उनकी मुलाकात होगे और जिस सरीके से प्रधानमत्रिमोधी के नित्रत में वेश्टविक सरपर भारत की पहचाना सिर्फ मजबूत होती जारिया बलकी वेश्टविक परिपेक्ष में भारत अभी सेंटर ओफ अट्रेक्शन या कहें कि पावर का केंद्र बिंदू पंता जा रहा है वही महराष्ट और जार्कण यहां विदानसवा चुनाओं का शोर थम चुका है महराष्ट में एकी चरण के अंदर चुनाओं होने जबकि जार्कण में दो चरण में चुनाओं होने पहले चरण का चुनाओं हो चुका है दूसरे चरण के लिए विदानसवा चुनाओं मे प्रचार का शोर थम गया है माराष्ट में 20 नवंबर को सिर्फ एक फेस के अंदर मतदान होगा और माराष्ट की सभी 288 विधानसवा सीटों पर ये मतदान होगा जारकन में 20 नवंबर को दूसरे चरण के लिए वोटिंग होगी शेश बची 38 विधानसवा सीटों पर जारकन में वोट डाले जाए 20 नवंबर को सुबाश 7 बजे से शाम 6 बजे तक वोट डाले जाए दोनों राजों में कुछ जगा समिनशील बूधों पर 5 बजे तक वोटिंग होगी अलाकि 6 बजे बाद भी मतदान केंद्र के अंदर मौजूद लोग वोटिंग कर सकते हैं 23 नवंबर को चुरावी नतीज़े आएंगे और पश्टिडिया सबसे पहले आपको नतीज़े बताएगा लेकिन जिस तरीके से महराष्ट में चुरावी जंग चल रही है वहाँ जंग दरसल एक ही पार्टी के विभाजन और विभाजन के बाद जनता में स्विकारियता किसकी ज्यादा है इसको लेकर वोट डाले जाएगी और बात करते हैं गुजरात की गुजरात में सितंबर में हुईती श्वेत करांथ 2.0 की शुरवात और केंद्रिये ग्रेयम सेकारिता मंद्रे अमिश्याह की नई पहल डेरी शेत्रे से चुड़ी 36 लाक महिलाओं के लिए माइक्रो एटियम तयार किये गए ये महिलाओं करती हैं सालाना 60,000 करोड का खारुबार माइक्रो एटियम के जरिये बैंकिंग स्वीदा घर बैटे उपलब्ध होगी महिला किसानों को बैंकिंग का प्रशिक्षन उनके नाम से खारुबार माइक्रो एटियम के जरिये महिलाओं आर्थिक रूप से आत्म निर्भर हो रही है सहकारी समितियों के आपसी सहयोग से महिला सशक्तिकरन गुजरात में एक मौन करांती से कम नहीं है और ग्रेमंत्रे मिशाह का अभियान जिस सरीके से वहां महिलाओं को ना सिर्फ आत्म निर्भर कर रहा है बलकि एक वो माइक्रो लेवल से कारुबार को बढ़ा रहे हैं कि जहां हर घर में रोजगार होगा आप सोचिए जराव इलाका कितना संपन होगा और वहीं अगर बैंकिंग स्विधाओं को भी घर बैटे ही तयार कर दिया जाए तो इससे बहतर कुछ नहीं अब इससे आप श्वेत करांती कहिए, मौन करांती कहिए या फिर महिलाओं की आत्म निर्भरता के साथ आर्तिक विकास के दर को आगे बढ़ाते हुए उनको सशक्त कर अपने पैरों पर खड़ा करना और परिवार को मजबूत करना कहिए जो चाहे कहिए अभियान अच्छा है वहीं बजनलाल सरकार की पहली वर्ष गाट से पहले हो सकते हैं कई बड़े फैसले कॉंग्रस सरकार के आकरी 6 महिनों की लोकल भावन स्कीमे बंद हो सकती हैं रिव्यू के लिए बनी कमेटी सबकमेटी कैबिनेट सबकमेटी जल्द सीम को सौपेगी फाइनल रिपोर्ट अब इसमें क्या-क्या हो सकता है सोचिए सरा इसमें महिलाओं को दिये जाने वाले फ्री स्मार्टफोन राशन किटी ओजना बंद हो सकती है कॉंग्रस राज के दोरान बनाए गए जिलों के रिव्यू का काम भी लगभग पूरा हो चुका है और आदा दर्जन छोटे जिलों को बड़े जिलों में मर्ज करने की सिफारिश लगबग होना था है वहीं राजिसान में वन स्टेट वन इलेक्शन को लिकर भी जल्द फैसला लिया जा सकता है इसके लावा एसाई भरती परिक्शा 2021 को रद करने या नहीं करने को लिकर भी फैसला हो सकता है बजला सरकार में इन मुद्दों पर फैसले को लिकर अलग-अलग सर पर काम हो रहा है तो महीं सब इंस्पेक्टर भरती परिक्शा 2021 पेपर लीग से जुड़ा प्रकण और वर्तमान में ट्रेनिंग कर रहे एसाई से जुड़ा मामला मामले में राजिसान हाई कोट ने दिये यथा सिती के आदेश जस्टी समीर जैन की एकलपीट ने आदेश यत्ती है अधालत ने अपने आदेश में कहा कि वर्तमान में प्रस्रीक्शन कर रहे ऐसाई की नहीं होगी पासिंग आउट परेड याजिका की लंबित रहने के दोरान नहीं होगी पासिंग आउट परेड केलाशन शर्मा और अने की आचिका पर प्रारंबिक सुनवाई करते हुए ये आदेश दिये गए और बाग करते हैं जल संसादन विभाग से जोड़ी बड़ी खबर की सोम कमला अंबा बान से जोड़ी कैनाल तूट गई है और बान से करीब 16 किलोमेटर की दूरी पर कैनाल तूटी है 30 किलोमेटर लंबी कैनाल भवराना शेतर में तूटी है और जल संसादन विभाग ने तीन दिन में कैनाल सही करने की बात कही है कैनाल तूटने से 20 से ज्यादा गाओं को नहीं मिलेगा सिंचाई का पानी और हजारों किसान कैनाल के पानी से ही अपने खियतों में खेती करते है कैनाल में छोड़ा जाता है 4.3 की उसे एक पानी और कैनाल तूटने से करीब 2000 हैक्टेर में नहीं हो सकेगी सिंचाई और बादकरते हैं ज्यापूर की, छोटी काशी की, पिंक सेटी की, गोविंद की नगरी की जो अपना 297 वास आपना दिवस आज बड़ी धुमधाम से मना रही वेद, जोतिश और वास्तु का बेजोड संगम है गुलाभी नगरी चोटी, बड़ी रामगन चोपड मार्ग बाटने को नहीं बलकी सरस्वती, महालक्ष्मी और महाकाली कुंड थे जिसका सिद जल पिलाया जाता था विद्वान, व्यापारी और योध्धाउं ज्यापूर की चोटी चोपड कहलाती थी सरस्वती कुंड और इसका विद्वानों और पुरोहितों को मिलता था पारी बड़ी चोपड को माना जाता था महालक्ष्मी स्वरूपा और इसके चलते बड़ी चोपड के आसपास वसाए गए जोहरी, स्वनकार और व्यापारी लड़ाकू सामंतोर योधाओं को सप्लाई किया जाता था रामगन चोपड का पान और बनावट देखिये सरा, मंत्र मुग्द कर देखिये क्योंकि नव ग्रह सिध्धान्द पर पूरी की पूरी बनावट के दुए इसके लिए चला नो अंको का गणित, परकोटे को नो चोकडियों में बाटने के साथ बनाए गए नो बासार हर मार्ग, बासार, रासे और गलियों की चोड़ाई का योग भी कैसे 9, 18, 27, 36, 45 गज रहा, यानि कि 9 तो 9 है ही, 18 मतलब 1, जमा 8, 9, 27, 2, जमा 7, 9, 36, 3, जमा 6, 9, और 45, 4, जमा 5, 9 और सोचिये एक जोर में बसाए करें, और इससे बहतरी वास्तू और आपकी संस्कृति के साथ आधुनिक्ता का संगम आपको दुनिया के किसी शहर में नहीं मिलेगा, और इसलिए कहते हैं कि अगर आप इस दुनिया में आए हैं, और आपने जैपुर नहीं देखा, तो जि जैपुर का 297 वास्त आपना दिवस है, वेद, जोतिश और वास्तू का जो बेजोड संगम गुलावी नगरी के अंदर देखा जाता है, वैदिक विवेचना की साथ वास्तू की विवेचना से इसकी बसावट की गई, वास्तू से इसके कृति को नाम दिया गया मनसारा, ज यसे किसान खीद को जोता है, वैसे गुलावी शहर की बसावट जैपुर परकोटी की गलिया एक दूसरे को 90 डिग्री पर क्रॉस करती है, अब सोचिए जरा किस तरीके से इसको बसाया गया है, और कितनी बारीकी के साथ बसाया गया है, मोहन जोदाडों की बसावट की तरह मिलती है जैपुर की वसावट और शहर की वसावट में सबसे पहले पाढ़ पर विराजमान हुए गडगरेश। इसी सीद में आपको गोविन देवजी का मंदिर चंद्रमहल और एक सीद में त्रीपोलिया पुर्तगाली जोतिश विशेशक गया है, जैविय डी सिल्वाने करवाया बैदेश शाला का निर्मार। पीछे कई वज़े भी यही है कि वास्तू कला का बेजोड नमुना है, हमारा शहर गुला भी लगए है। जैपूर शहर कभी चार दिवारी तक सिमित रहने वाला शहर बड़ी तेसी से फैल रहा है। तीन और अरावली पाहरियों के बीच भव्या परकोटे में बसा है शहर और सापना के समय महस 38,000 की आबादी शहर के अंदर थी। और फल भोलते शहर में अब करीब 40,000,000 के बार आबादी पहुंच चुकी है। जैपूर का परकोटा 2019 से यूनिस्को की विश्व विरास सूची में शामिल है। वासु का सापत्यय मरमग्य भी संसार के सर्व सुन्दर शहरों में इसे शुमार करते है। 1971 में 76 वर किलमेटर में फैला जैपूर आज 3,000 वर किलमेटर है। आज आदुनित्ता की तरह दिन रात आगी पढ़ रहा है जैपूर शहर। और आईए पुर्खों द्वारासों पे सुन्दर शहर की शान में लगाए चार चांद भारत का पैरिस से कहे जाने वाले जैपूर शहर सहीज कर रखना बड़ी चुनोती है लेकिन ये सिर्फ सरकार और सिस्टम की चुनोती नहीं है। ये चुनोती है हर एक जैपूर वासी और बात करते हैं रवी सिसर से जोड़ी बड़ी खबर की। प्रदेश में फसलों की बुआई के लिए अनुकूल हुआ मौसम अगले 15 दिन तक जमकर होगी फसलों की बुआई और बुआई का आकड़ा 90% को पार करेगा। वर्दमान में 50% से ज्यादा हो चुकी है दिसम्बर के बाद कम अवदी में तयार फसलों पर रहेगा जो प्रदेश में गेहूं की हाईवरीड किस्मों की बुआई की जाएगी। दिसम्बर के पहले पकवारे तक चल सकता है बुआई का दोर लेट शुरू हुआ सर्दी का दोर मार्च तक दिख सकता है असर। एज जो फसले बाकायदा मौसम अधारित होती हैं उनको इस सरीके के मौसम चक्र में फायदा होता है बशर्ते जब फसल पक कर खेतों में तयार हो और जोरान कोई प्राकरतिकाब्दा ना जाए। और बात करते हैं जैसल मेर की जहां प्रवासी गिदों की आवग शुरू हो गई है जिले में कई जगों पर गिदों ने अपना डेरा डाला है। दुनिया वर के ठंडे इलाकों से यहां पहुंचे हैं प्रवासी पक्षा और अब तक दोसों से ज्यादा गिद जैसल मेर पहुंच चुके हैं। आप अंदाजा लगा सकते हैं हजारों किलोमेटर का सफरताय करके वो जैसल मेर पहुंच दे हैं। और पक्षियों का कुनबा, धोलिया, भादरिया गावों की औरण में यह प्रवासी गिद पहुंचे हैं। साथी डिनपी और पतेगड के देगराय औरन में भी यह गिद नजर आ रहे हैं। हिमालियन ग्रिफॉन गिद के साथी यूरेशियन ग्रिफॉन और सिनेरियस वल्चा प्रजाते के गिदों ने जैसल मेर का रुख किया है। अब गरीब चार महिन तक जैसल मेर में प्रवास करेंगे पक्षी गर्मी के मौसम की शिरुवात के साथी ये वापस अपनी दुनिया को लोड़ जाएंगे। रोड तयार करने का भी प्रोजेक्ट हैं। और उससे जाम से निजात का तरीका यही है या तो अंडर पास बना जाएं या फ्लाइओवर बना जाएं।